जय हिंद दोस्तों, शाहरुख खान की पठान मूवी पे फिर से करी पॉलिटिक्स। लेकिन इस पॉलिटिक्स से मिनिस्टर्स को समझ में आ गया है कि अब कोई फ़ायदा नहीं है इस ये सारे काम करने से और बॉयकॉट बॉलीवुड का ट्रेंड चलाने से। अब क्या हुआ, कल आसाम के सीएम जो थे, उन्होंने एक स्पीच में अपनी ये बोल दिया कि हुए एस आर के। तो फिर शाहरुख खान ने इनको रात के दो बजे कॉल करा और कंसर्न बताया कि आपकी ये जो स्पीचेस हैं इसको लेके। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो स्टेट है उसमें लॉ एंड ऑर्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट की होती है, तो हम इसकी पूरी श्योरिटी देते हैं कि कोई भी ऐसा अनवांटेड इंसिडेंट होगा नहीं। उसके बाद मोदी जी ने भी अपने मिनिस्टर से ये कह दिया, अपने सारे पार्टी मेंबर से ये कह दिया कि अननेसेसरी कमेंट ना बनाएँ किसी भी मूवी पे। मतलब अब उनको ये समझ में आ गया है कि अब इस boycott Pathaan, boycott Bollywood trend करने से कोई सपोर्टर नहीं बढ़ेगा, बल्कि सपोर्टर्स कम हो जाएँगे। तो अब ये फुलिशनेस और ये अननेसेसरी कमेंट्स मेरे ख्याल से बीजेपी की तरफ से जो अब आते थे वो नहीं आएँगे। उसको लेके जो हमारे एक्टर हैं एक और अक्षय कुमार, उन्होंने मोदी जी को प्रेस करा है। उन्होंने कहा है कि मोदी जी का जो इन्फ्लुएंस है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बड़ा है और ये बिगेस्ट influencer है इंडिया के। और इसको लेके हो सकता है बॉलीवुड जो है वापस से ऊपर उठे और ये जो अननेसेसरी प्रोटेस्ट और बॉयकॉट ट्रेंड चल रहा था वो कम हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा जहाँ तक है। तो ये सब पूरी कंट्रोवर्सी यहाँ पे जो बीजेपी ने पॉलिटिक्स करी है वो एक वोट बैंक के लिए करी है। उनके मिनिस्टर्स कुछ और बोलते हैं, ये कुछ और बोलते हैं, उसके वजह से ये जो मिस इन्फॉर्मेशन हो जाती है इनकी पार्टी में, वो देश के बॉलीवुड और क्या कहते हैं बाकी सारी चीज़ों के लिए परेशानी बन के आती है। तो आगे अब जितनी भी अपडेट होंगी वो मैं आपको बताता रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद।